Hello everyone, welcome to Step Up Academy. I'm Vanya Narain, your educator for English language. और जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारा प्यारा सा क्यूट सा पैंडा जो है, गोलू मोलू सा पैंडा, वो आ गया है आप लोगों को बाहें फैला के welcome करने, राइट। और आज ये हमें कहाँ लेके जा रहा है, आज कहाँ लेके जा रहा है, कहाँ लेके जा रहा है, कहाँ लेके जा रहा है। ये जो पैंडा है ये हमें कभी, अ, ट्रीज की दुनिया में ले जाता है, कभी हमें बहुत सुंदर से कहाँ ले जाता है, कई बार बीचेस की दुनिया में ले जाता है। आज ये हमें नॉर्थ लैंड ले जाने वाला है, ठीक है। नॉर्थ लैंड मतलब क्या? ऑफ कोर्स आप समझ चुके हैं कि हम बात कर रहे हैं Class 9th English की Beehive, जो आपकी मेन टेक्स्ट बुक है, उसके चैप्टर नंबर 5 की, the legend of Northland, ठीक है। The legend of Northland, of course you know it is a poem और the poem as you people like to call it these days, ठीक है। और आपको ये पता है कि हम बात करने वाले हैं वन शॉट रिविजन की। हम बात करने वाले हैं, मतलब ये पूरा का पूरा हम वन शॉट रिविजन में करने वाले हैं। ना वन शॉट रिविजन बेसिकली क्या होता है, ठीक है। अब जो कि नए बच्चे आए हैं जिनको नहीं आइडिया है, मैं उन्हें बता दूं कि वन शॉट रिविजन जब हम करते हैं, it basically means कि हम एक, एक पूरी एक, अ, फुल लेंथ वीडियो में ए टू जेड 1 टू 100 हम सब कुछ कवर करने वाले हैं एक पर्टिकुलर पोएट्री का या चैप्टर का, है ना। यहाँ पे पोएम है इसलिए पोएम की बात हो रही है, अदरवाइज चैप्टर होता तो चैप्टर में। सो हमारा मॉडस ऑपरेंडी क्या रहता है कि we try to cover the entire thing. हम पूरी पोएम जो है वो पढ़ लेंगे, हम उसका रिसाइट, अ, रेसिटेशन कर लेंगे, रिसाइटल कर लेंगे, उसके बाद हम उसके एक्सप्लेनेशन पढ़ लेंगे, annotation समझ लेंगे। उसके अलावा थोड़ा जो बैकग्राउंड है, मैं हमेशा I, I really focus on the background कि किसी भी पोएम को जो लिखा गया है उसका बैकग्राउंड समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो आपको एक साइकी जो है वो आपको समझ में आती है कि भाई पोएट किस माइंडसेट में था जब उसने ये पोएम लिखी। तो वो अगर ये काम आपने कर दिया ना तो काफ़ी आसान हो जाता है पोएम का एनालिसिस करना, ठीक है। तो हम वो करने वाले हैं। उसके अलावा ऑफ कोर्स जो poetic devices जिनको हम फिगर्स ऑफ स्पीच वगैरह बोलते हैं, हम वो समझने की कोशिश करेंगे, राइट। उसके अलावा, अ, जो थीमेटिक स्कीम्स हैं या पोएट का जो स्केच है वो हम करते हैं, रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट हम करते हैं और question-answers. अब इसमें एक और चीज़ है कि मैं ये मान के चलती हूँ कि आपने अपनी क्लास में या आपकी क्लास में या स्कूल में जो पढ़ाया गया है आपने वो तो बहुत अच्छे से किया हुआ है, राइट। तो जो एडिशनल क्वेश्चंस हम यहाँ पे करते हैं, मतलब वो ऐसी चीज़ें मैं कोशिश करती हूँ कि हम कर लें कि कहीं से भी कोई भी चीज़ आए तो हमें ये ना लगे that we have lost the, uh, the, the, the track of the thing, right. अगर हमें एक बार पोएम समझ में आ गई तो हमें कहीं से भी कुछ भी पूछा जाएगा तो हमें दिक्कत नहीं होगी। And this is what I really function like, this is my, my modus operandi that I really want to ensure कि आपको पोएम जो है वो बहुत क्लियर हो जाए, ताकि उससे रिलेटेड कोई भी चीज़ आपको एकदम ब्लैंक आउट या फेज आउट ना करे, ठीक है, so on this note we are starting off with the poem. अब थोड़ी सी सीरियस सीरियस बातों के बाद अब थोड़ा इस पे आ जाते हैं, मतलब लाइट हार्टेड पे आ जाते हैं। अब basically the legend of the Northland, ठीक है, legend of the Northland नाम तो बहुत ही, अ, किसको बोलते हैं, बड़ी क्लासिक लिटरेचर टाइप का नाम लग रहा है, है ना। और बड़ा क्लासिक लिटरेचर टाइप का नाम इसलिए भी हमें लग रहा है क्योंकि अगर हम ये देखते हैं, यहाँ पे आप देखिए नॉर्थलैंड से हमारा मतलब क्या है। नॉर्थलैंड बेसिकली, अ, हम मान के चलते हैं it's a very, uh, it's a place right around the north pole, जो कि बहुत ठंडी जगह है, and this is where the poem is based. ठीक है, तो उसके ऊपर बात हो रही है। Now let's come to the reading of the poem, और उसमें हम बीच-बीच में बात करते हुए चलेंगे। <clears throat> Okay. Away, away in the Northland, where the hours of the day are few, and the night are so long in winter that they cannot sleep them through. अब बेसिकली बात हो रही है, जैसे मैंने कहा कि नॉर्थलैंड की बात हो रही है, ठीक है, तो Northland around the north pole, we of course understand कि नॉर्थ पोल जब बात करते हैं या पोल्स की बात करते हैं हम अर्थ की, right. So when we are talking about the poles, वहाँ पे हम जानते हैं कि दिन और रात जो है वो बराबर नहीं होती, राइट। आपको ये मालूम है कि वहाँ पे सर्दियाँ होती हैं बहुत ज़्यादा, मतलब जो सर्दी हम इमेजिन भी नहीं कर सकते उससे ज़्यादा, कहीं ज़्यादा सर्दी होती है, जो कि ह्यूमन, अ, बेरेंस से शायद काफ़ी ज़्यादा होती है। That is also one of the things. और आपको मालूम है कि वहाँ पे दिन जो है बहुत छोटे होते हैं, रातें बहुत लंबी होती हैं, राइट। तो यहीं पे इसी तरह की कुछ बात की गई है। Away, away in the Northland where the hours of the day are few and the nights are so long in winter that they cannot sleep them through. मतलब क्या, ये बात जो है रेफरेंस कहाँ पे ड्रॉ किया गया है, यही बात जो मैं आपको बता रही हूँ <coughs> यही बात यहाँ पे कही गई है। अब यहाँ पे देखिए कितना क्यूट ही गबलू गबलू सा बच्चा है ये, है ना, कितना बढ़िया सा इसको तैयार किया है, एकदम पोलर बेयर टाइप तैयार हो गया, पोलर बेयर भी नहीं लग रहा है, ग्रे ग्रिजली बेयर टाइप इसको तैयार किया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है भाई साहब ठंड की बात हो रही है बेसिकली, ठीक है। अब यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं नॉर्थलैंड में, जो कि एक जगह है अराउंड द नॉर्थ पोल, वहाँ पे दिन जो है बहुत छोटे होते हैं, तो टाइम जो है ऑफ, ऑफ द डे का वो बहुत फ्यू है, और रातें इतनी लंबी होती हैं कि आप पूरी रातें सोते हुए गुजारना आपके लिए मुश्किल होगा, right. Now where they harness the swift reindeer to the sledges when it snow, and the children look like bear's cub in their funny furry clothes. Like यहाँ पे जो दिख रहे हैं हमें छोटू से, ठीक है, तो इसी का मतलब है कि वहाँ पे ऐसी जगह पे जहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड और इतनी ज़्यादा बर्फ़ गिरती है कि वहाँ पे रेनडियर्स, राइट, आपने, आपने क्रिसमस के टाइम पे रेनडियर्स सुने होंगे ना, और आपने वो सुना होगा, उम, Santa Claus is coming around, right, आपने जिंगल सुने होंगे, आपने उसमें देखा था रेनडियर्स को स्लेजेस में कैसे बांधा जाता है। एंड बहुत अगर आप बात करते हैं बहुत लेजेंडरी पिक्चर्स की, तो आपने हमेशा देखा होगा कि सांता क्लॉस आ रहे हैं और रेनडियर्स हैं और स्लेज में वो बंधे हुए हैं, and this is how you, you, you kind of envision the entire thing, right. तो आपको पता है कि वहाँ पर जहाँ पे इतनी ठंडी जगह होती है तो वहाँ पे that is a local means of communication.
Commuting basically, not communication, commuting basically. तो वहाँ पे स्लेजेस में क्या किया जाता है, हार्नेस किया जाता है किनको, रेनडियर्स को, ठीक है, जो कि ऑब्वियसली एनिमल्स हैं जो कि फाइंड आप कर सकते हैं कहाँ पे, इतने हाई ऑल्टीट्यूड पे वहाँ पे। और वहाँ पे बच्चे जो हैं ऑब्वियसली आपको इतनी ठंड पड़ती है तो आपको उनको बनी फरी क्लोथ्स पहना के रखना पड़ता है पूरा ढाक के, अदरवाइज उनको ठंड लग जाएगी। So that is why we are saying कितना क्यूटी सा प्यारा सा गबलू सा बेबी जो है उसको पूरा ग्रिजली बेयर जैसा बना के आपको रखना पड़ता है। This is what it implies. अब मैं आपको एक और बात बता दूं कि ये जो लेजेंड है ना, ये, ये एक्चुअली, uh, पोएटिस अगर आप बात करते हैं इसका तो ये फीबी कैरी ने इसको लिखा है, ठीक है। लिखा क्या है, आप एक तरह से कह सकते हैं कंपाइलेशन का काम उन्होंने किया है, बिकॉज ये, uh, the legend of the Northland अगर आप बात करते हैं तो ये बेसिकली लेजेंड बैले पोएम है ये, राइट, बैले पोएम है। और दूसरी बात, जब हम इसको कहते हैं लेजेंड, तो लेजेंड का मतलब अपने आप में क्या होता है, that something which has been passed on from generation to generation, ठीक है। मतलब एक चीज़ आप कह सकते हैं कि जैसे हम लोक कहानियाँ या लोक युक्तियाँ कहते हैं ना कि कोई चीज़ एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चली आ रही है सालों से, ठीक है, एंशिएंट फोक टेल्स जिनको हम कहते हैं, तो बिल्कुल वही टर्म जो है वो लेजेंड है, ठीक है। जैसे लेजेंड ऑफ होमर की बात करें या लेजेंड ऑफ ओडिसी की बात करें तो उसी तरह की कहानी है, उसी तरह के लय पे है, बैले हैं। और दूसरी बात अगर आप करते हैं तो इसका मतलब ये है कि ये कहानियाँ सदियों से चली आ रही थी, जनरेशन टू जनरेशन चली आ रही हैं, एंड इसको एक तरह से इस कहानी को आप कह सकते हैं कंपाइल करके पोएट्री का फॉर्म देने का काम जो है वो फीबी कैरे ने किया है, ठीक है। मतलब पोएटिक कॉम्पोजिशन जो है वो फीबी कैरे की है। ऑफ कोर्स काफ़ी लंबी है। लेजेंड्स हमेशा जब आप बात करते हैं तो ये जो ओड्स होते हैं, लेजेंड्स होते हैं, ये हमेशा बहुत लंबी पोएम्स होती हैं, ठीक है। एक पूरी पूरी कहानी जो है ये पोएट्री के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करते हैं। देयर इज अ स्टोरी, मतलब इसमें अगर आप बात करते हैं नॉर्मल जो हमारी पोएम्स होती हैं वो किसी विषय पे होती हैं या ओड्स होती हैं तो किसी को आ, आप कह सकते हैं एड्रेस करके होती हैं। लेकिन आ, जब आप लेजेंड्स की बात करते हैं तो उसमें नॉर्मली क्या होता है कि एक पूरी की पूरी कहानी जो है वो इस पोएट्री के माध्यम से सुनाई जाती है या बताई जाती है। सो दिस इज़ द एग्जैक्ट क्या हुआ आपका जो खांचा हुआ इसका वो आपको समझ में आ गया, राइट। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि इसमें कितने स्टैंजाज हैं और हर स्टैंजा जो है वो चार चार लाइन का है, ठीक है। सोलह स्टैंजाज हैं, means of course you understand कि काफ़ी लंबी पोएम है और हर स्टैंजा चार चार लाइन का है, पर इजी है। आप स्टोरी जब आप पढ़ना या सुनना चालू करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि उसमें एक फ्लो दिखेगा आपको, राइट। उसमें कहीं पे भी ब्रेकेजेस नहीं होंगे, कहीं पे भी एब्रप्टनेस नहीं होगी, एक पूरा का पूरा फ्लो आपको नजर आएगा। So that is very important. अब यहाँ तक हम समझ गए हैं। Now let's come to the third one.
They tell them a curious story, I don't believe it's true. अब यहाँ पे एक बात होती है कि यहाँ पे एक पुरानी लेजेंड या पुरानी कथा की बात आती है जो कि पोएटिस खुद भी कह रही हैं कि वो मानती हैं कि वो सही नहीं है। So this line is very important क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है that that do you think the poetess consider this legend और this tale to be true. तो इसका आंसर आपको थर्ड पैराग्राफ में, सॉरी थर्ड स्टैंजा की सेकंड लाइन में मिलेगा, जब पोएटिस ने कन्फेस किया है that she thinks that it is not true. So always stick to the important words, ठीक है। And yet you may learn a lesson if I tell the tale to you. पर वो कहती हैं कि मैं मानती हूँ कि शायद ये सही नहीं है, लेकिन एक बात है कि इसमें एक बहुत अच्छी स्टोरी या लेसन है जो दिया गया है, और अगर आप इसको पढ़ेंगे या सुनेंगे तो आपको एक बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग या एक बहुत अच्छी सीख लाइफ में मिलेगी, ठीक है। हालांकि, अ, ये सही है या नहीं है उस पर सवाल है, पर पोएटिस इस बात को मानती है कि मैं नहीं मानती कि एक्चुअली सही हो सकता है, लेकिन आपको एक अच्छी सीख मिलेगी, ये हंड्रेड परसेंट सही है। ऑलराइट, नाउ अब यहाँ से आती है कहानी स्टार्ट होती है किसकी, सेंट पीटर की, ठीक है। और अब यहाँ से अभी तीन स्टैंजास में हमें क्या मिला है, तीन स्टैंजास शुरू के हमने सिर्फ बैकग्राउंड किया है, ठीक है, जिसको आप कहते हैं भूमिका बांधना, भूमिका बांधने वाला काम हुआ है, जिसमें आप कह सकते हैं बैकग्राउंड स्टडी दी गई है आपको। And now from the fourth stanza onward आपको स्टोरी जो है, लेजेंड जो है वो स्टार्ट होता है, ठीक है। Now once when the good Saint Peter lived in the world below and walked about it preaching just as he did, you know. मतलब क्या बात हो रही है, सेंट पीटर्स की बात हो रही है, और हम किन की बात कर रहे हैं, प्रीचिंग मतलब कि ज्ञान देना या समझाइश करना या जैसे प्रवचन देना, बेसिकली प्रवचन is a right word for that. प्रवचन देते हुए वो जगह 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 घूमते थे, this is being said. Language आप जैसे देख पा रहे हैं, language is comparatively quite easy, बहुत ज़्यादा पोएटिक डिक्शन नहीं है, आसान भाषा में बातें बोली गई हैं, ठीक है। He came to the door of the cottage in traveling around the earth, where the little woman was making cakes and baking them on hearth. अब यहाँ पे क्या बात हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है कि वो घूमते घूमते जब वो अपने प्रीचिंग्स दे रहे थे, अपनी चीज़ों को समझा रहे थे, तो घूमते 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 वो कहाँ पहुँचे, वो एक कॉटेज में पहुँचे, ठीक है, एक कॉटेज में पहुँचे जहाँ पे एक वुमन थी, little woman who was baking cakes, ठीक है। अब आपको मालूम है when he was travelling around the earth, मतलब पूरी दुनिया में सब जगह घूम रहे थे वो, अलग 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 जगहों पे, अलग अलग दिशाओं में, और घूमते घूमते वो एक कॉटेज में पहुंचे और वहां पे एक वुमेन जो थी, little women, she was making baking cakes on the hearth, मतलब चूल्हा जो होता है ना उसको आप कह सकते हैं, उस पर वो केक्स बेक कर रही थी। And being faint with fasting, for the day was almost done, he asked her from her store of cakes to give him a single one. अब आप इसमें एक बात कर सकते हैं कि ये अब क्योंकि यहाँ पे क्या बात आ रही है कि वहाँ पहुँचे और क्योंकि वो पूरे दिन से चल रहे थे, पूरे दिन से एग्जॉस्ट हो गई थी उनकी एनर्जी, फास्ट कर रहे थे, उनको खाने को कुछ नहीं मिला था, and he was fasting, so he was feeling very weak and he was almost like he was fainting down and he was feeling very weak, मतलब डिजीज से हो रहे थे वो भूख से। तो उन्होंने क्या कहा, उन्होंने उस लेडी से कहा कि जो तुम केक बेक कर रही हो, इसमें से मुझे एक सिंगल पीस ऑफ केक दे दो, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे आप बात कर सकते हैं कि यहाँ पे देखिए फास्टिंग केक्स डन वन, आपको कहीं ना कहीं इसमें जैसे हर्थ अर्थ, मतलब आपको एक सिंपल सी चीज़ क्या समझ में आ रही है कि अगर आप इसमें राइमिंग स्कीम देख रहे हैं तो आपको क्या समझ में आ रही है, बी और बी। यहाँ पे अगर मैं इसको कंसिडर कर लूँ ए बी सी बी, ये आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान रखना क्योंकि यही चीज़ इसको पोएटिक कॉम्पोजिशन का रूप दे रही है, जो थोड़ी सी एक लिरिक कहीं फॉर्म हो रही है, राइट। तो this is also very important to understand. ये यहाँ पर भी है डन वन, ठीक है। Now so she made a very thin cake, but as it baking lay, she looked at it and thought it seemed too large to give away. अब वो लेडी जो है वो थोड़ी सी क्या लग रही है यहाँ पे, हमें सेल्फिशनेस समझ में आ रही है उसकी। हमें समझ में आ रहा है कि वो बहुत ही उस लेडी को ना कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि मैंने केक बेक किए हैं, हाय हाय मेरे केक मैंने इतने प्यार से बेक किए, मैंने इतनी मेहनत से बनाए, मैं इसको क्यों दूँ, ठीक है। तो ये फीलिंग उसको आ रही थी, ठीक है। तो उसने क्या किया, वो देखती है तो उसने क्या किया था, उसने बहुत very little cake, so she made a very little cake, but as it baking lay she looked at it and thought, मतलब थोड़ा छोटा सा ही केक था, कोई बहुत बड़ा केक नहीं बनाया था उसने, ठीक है, लेकिन उसको फिर भी वो केक जैसे जब वो बेक हो रहा था तो उसको लग रहा था कि कितना बड़ा केक है, इतना बड़ा केक मैं इसको कैसे दे दूँ, राइट। तो she was feeling, she was not a very generous woman as to speak, जबकि वो देख रही थी कि सामने वाला इंसान इतना भूखा है, उसको इतने चक्कर आ रहे हैं भूख से, तो भी उसको कहीं ना कहीं she was very greedy and selfish and did not wanted to share her cake with anybody, right. So that was one of the things. Now therefore she needed another and still a smaller one, but it looked when she turned it over as large as the first had done. अब तो उसने क्या कहा, उसने कहा कि अच्छा नहीं है ये केक तो मैं अपना नहीं दे सकती, तो बहुत बड़ा लग रहा है मुझे। तो उसने क्या किया, नीडेड अनदर, नीडेड अनदर मतलब दूसरा केक बनाने की उसने तैयारी की, उसने डो वो जो है वो लगाया केक का और बैटर वैटर बनाया केक का, और जैसे ही उसने वो रखा बेक करने तो उसको लगा कि यार ये तो उतना ही बड़ा है जितना पहले वाला था, तो ये भी मैं नहीं दे सकती, ठीक है। तो आपको क्या लगा कि उसमें कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ ग्रीड थी कि वो अपना बड़ा सा केक जो है वो कैसे दे दे किसी स्ट्रेंजर को, वो तो जानती भी नहीं है उसको, ठीक है। तो उसके अंदर कहीं ना कहीं आपको एक सेंस ऑफ ग्रीडीनेस जो है वो आपको लेडी की जो सेल्फिशनेस है, ग्रीडीनेस है, वो आपको नजर आ रही है, that she is not at all generous. Forget about generous, she is a miser at heart. मतलब वो अपनी कोई चीज़ है, मतलब उसको ये मंजूर था कि वो डबल मेहनत करके छोटा केक बना ले, लेकिन फिर भी वो भी उसको इतना ऐसा लगा कि मैंने बहुत बड़ा बनाया तो ये भी मैं शेयर नहीं कर सकती, right. Now Then she took a tiny scrape of dough and rolled and rolled it flat and baked it as thin as a wafer, but she couldn't part with that. अब क्या किया उसने, अब उसने भाई ये किया कि उसने अब तीसरा अटेम्प्ट उसने ये किया कि उसको जो दूसरा केक वो बेक कर रही थी उसको वो भी बड़ा लग रहा था। तो अब उसने क्या किया, उसने फिर से नया डो लिया और उसको जितना पतला, जितना डो उसका जितना पतला वो रोल कर सकती थी उतना पतला उसने उसको रोल किया। मतलब लिटरली इतना पतला जितना क्रिस्प जैसे आप वेफर होता है ना, वेफर आप खाते हैं कितना पतला सा वेफर होता है, है ना, उतना उतना थिन उसने वेफर जैसा उसको को डो को उसने क्या किया, रोल किया। But she couldn't part with that, but उसको वो भी देने में तकलीफ हो रही थी, ठीक है। For she said, My cake that seems too small when I eat of them myself, and yet too large to give away, so she put them on the shelf. तो उसने कहा कि मेरे केक जब मैं खाती हूँ तब तो मुझे बहुत कम लगते हैं, बहुत छोटे से लगते हैं, लेकिन जब देने की बात आ रही है तो मुझे इतने बड़े क्यों लग रहे हैं ये? तो वो कहती है कि बहुत लार्ज हैं, बट मैं खाती हूँ तो वो छोटे होते हैं, बट देने के हिसाब से वो बहुत बड़े हैं, ठीक है। तो वो क्या करती है, वो उनको शेल्फ पे रख देती है। Now, that good Saint Peter grew angry, for he was hungry and faint, and surely such a woman was enough to provoke a saint. अब क्या हुआ बेसिकली, अब आपको मालूम है कि गुड सेंट पीटर जो कि बेसिकली बहुत अच्छे थे, सेंट थे, लेकिन अब उनको आ जाती है गुस्सा, ठीक है। वो ये तमाशा देख रहे हैं तब से कि एक केक नहीं दिया, दूसरा केक बेक किया वो भी बड़ा लग रहा है, तीसरा वो वेफर जैसा किया वो भी नहीं देने का मन हुआ, तो अब वो हो जाते हैं प्रोवोक, अब उनको आ जाता है बहुत तेज़ गुस्सा, ठीक है। अब आप वो कह सकते हैं कि ऐसी वुमेन, जो ऐसा एक्ट था उस वुमेन का, ऑब्वियसली वो किसी को भी गुस्सा दिलाएगा, तो सेंट पीटर को भी उसमें से आ जाता है, वो देख के, ये सब कुछ देख के उनको बहुत ज़्यादा वो जिसको कहते हैं ना एकदम तमतमा जाते हैं, बिल्कुल गुस्सा में एकदम फ्यूरियस हो जाते हैं वो, ठीक है। And he said, You are far too selfish to dwell in human form, to have both food and shelter and fire to keep you warm. और वो गुस्से में क्या कहते हैं? वो गुस्से में कहते हैं कि तुम महिला, तुम जो लेडी हो, तुम बहुत ज़्यादा सेल्फिश हो और ग्रीडी हो, और तुम्हें इंसान बन के रहने का कोई अधिकार नहीं है। तुम्हें कोई अधिकार नहीं है कि तुम्हें खाना मिले, शेल्टर मिले या फायर हो तुम्हें गर्म रखने के लिए, ठीक है, तुम इस लायक ही नहीं हो। वो इतने गुस्सा हो जाते हैं। Now you shall build as the birds do, and shall get your scanty food by boring and boring and boring all day in a hard dry wood. और वो कहते हैं आज से मैं तुम्हें श्राप देता हूं और अब तुम इंसान के रूप में रहने लायक नहीं हो। अब तुम क्या करोगी, अब तुम भी बड़ी चिड़िया जैसी होती है जिनके पास कोई घर नहीं होता, कोई शेल्टर नहीं होता, वैसे तुम चिड़िया जैसे रहोगी। और तुम क्या करोगी, और तुम्हें भी अपने खाने के लिए इधर उधर भटकना पड़ेगा, तुम्हें भी अपना खाना जो है वो मुश्किल से मिलेगा, तुम्हें कहीं ना कहीं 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 भटक के अपना जो खाना है एक दिन का वो इंतजाम करना पड़ेगा। और तुम्हें क्या करना पड़ेगा, बोर करना पड़ेगा। अब बोर करना किसको कहते हैं, बोर करना मतलब टिक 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 करके जो वुडपेकर बोर करती है ना, उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आप वुडपेकर को देख के समझ गए हैं कि वो वुडपेकर बनाने की बात कर रहा है, मतलब सेंट पीटर जो है कर रहे हैं, उनको इज्जत देने, वो अपने से भी नाराज हो गए तो ठीक है। तो बेसिकली वो उनको कह रहे हैं और आपको क्या करना पड़ेगा, वुडपेकर बनाने की बात कर रहे हैं। और वुडपेकर जैसे ड्राई वुड को दिन भर बोर करती है, टक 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 करती है, वैसे ही तुम्हें भी करना होगा, तुम इंसान बन के रहने लायक नहीं हो।
ठीक है। Then up she went through the chimney, never speaking a word, and out of the top flew a woodpecker, for she was changed to a bird. और फिर क्या हुआ, जैसे ही उन्होंने कहा, ठीक है, वैसे ही वो श्राप का असर इतना ज़्यादा था कि वो चिमनी से बाहर उड़ के चली गई और उस लेडी ने फिर कोई एक शब्द भी नहीं बोला, कोई वर्ड भी नहीं बोला, क्योंकि अब वो उस लिटिल वुमन से किसमें तब्दील हो गई थी, वुडपेकर में तब्दील हो गई थी। Alright, she had a scarlet cap on her head and that was left the same, but all the rest of her clothes was burned black as a coal in the flame. मतलब क्या कि उसके पास स्कारलेट कैप, मतलब रेड कलर की जो कैप जो वो पहनी हुई थी, वो बस उसकी बॉडी में रह गई सेम, जैसे कि वुडपेकर के ऊपर भी आप ये देख पा रहे हैं कि रेड कलर का होता है, तो वो जो लेडी थी वो रेड कलर की कैप पहनी हुई थी, तो बस वो चीज़ जो है उसकी रह गई। बाकी उसके जो पूरे कपड़े थे, वो जो फ्लेम था, जो हर्थ का जो फ्लेम था, उसमें पूरे कपड़े उसके जल के खाक हो गए। इस वजह से जो कलर है वुडपेकर का वो बिल्कुल क्या हो गया, ब्लैक हो गया। ठीक है, now Uh, and every country schoolboy has seen her in the wood, but she lives in the trees till this very day, boring and boring for food. और सारे उस दिन के बाद से जितने भी आप कह सकते हैं जनरेशन, सदियां बीत गई हैं, और सबने उसको देखा है, सब उसको जानते हैं, स्कूल बॉयज़, छोटे छोटे बच्चे सब बड़े हो गए, जनरेशन पीढ़ियां निकल गई, लेकिन आज तक भी वो वहीं पे ड्राई वुड को क्या करती रहती है, बोर करती रहती है, खटखट खटखट करके बोर करती रहती है अपनी चोच से, और खाना अपना ढूंढती रहती है, जैसे कि सेंट पीटर्स ने उसको श्राप दिया था। राइट, ये हमने पूरी पूरे पोएम समझ ली है। ऑफ कोर्स पोएम सुन के ही हमको समझ में आ रहा है कि बैले है, फाइन। वर्ड्स मैं आपको बता ही चुकी हूँ, राइमिंग स्कीम आपके समझ में आ गई है, ठीक है। जो सेकंड, अ, ए, हर स्टैंजा में 16 स्टैंजाज में जो सेकंड लाइन है और फोर्थ लाइन है वो एक दूसरे से लास्ट में राइम कर रही है, ये इसका राइमिंग स्कीम है। और ये पूरा कॉम्पोजिशन किसका है, ये पूरा कॉम्पोजिशन है फीबी का, फीबी कैरी का। <coughs> अब फीबी कैरी का मैं आपको एक और बात बता दूं कि फीबी कैरी, अ, 1824 से लेके 1871 तक इनका जन्म रहा, अ, इनका लाइफ स्पैन रहा। और इनकी एक बहुत फेमस सिस्टर भी थी जो कि पोएटिस थी, उनका नाम एलिस कैरी था, ठीक है। और दोनों बहनें बहुत अच्छा लिखती थीं। और फीबी कैरी का सबसे इंपॉर्टेंट अगर आप बात करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट कॉम्पोजिशन जो है वो ये पोएम ही मानी जाती है, राइट। और आप ये कह सकते हैं कि ये जो है younger sister of the poet Alice Cary, और सिस्टर्स ने इसको को पब्लिश किया था, अपनी पोएम्स को उन्होंने को पब्लिश किया था कब, 1849 में उन्होंने को पब्लिश किया। और उसके बाद उन दोनों ने ही काफ़ी सारे वॉल्यूम्स जो हैं वो पब्लिश किए। और दोनों की ही स्ट्रेंजली दोनों सिस्टर्स की जो डेथ है वो 1871 में हो जाती है, ठीक है। दोनों ही सिस्टर्स की डेथ 1871 में हो जाती है। और उनकी डेथ के बाद एनालॉजीज जो हैं, जॉइंट एनालॉजीज जो हैं उनकी सिस्टर्स की जो अनपब्लिश्ड पोएम्स की थी उनको कंपाइल करके उनको भी पब्लिश किया जाता है। एंड ये दोनों सिस्टर्स जो थी अमेरिकन पोएटिसेस थी, ठीक है।
नाउ अगर हम इसकी theme की बात करते हैं कि theme क्या है, तो हमें theme तो समझ में आ गई है। लेजेंड अगर हम बात करते हैं ट्रेडिशनल स्टोरी है, जैसे मैंने कहा जनरेशन टू जनरेशन फॉरवर्ड हुई है, popularly regarded as historical but not authenticated, मतलब इसका कोई ऑथेंटिकेटेड सोर्स नहीं है। हम बेसिकली ये नहीं बता सकते कि कहावत या कहानियाँ कहाँ से आती हैं, राइट। अगर हम हमारे यहाँ जो लोक कथाएँ चलती हैं, इंडिया में भी बहुत सारी लोक युक्तियाँ, बहुत सारी लोक कहा, लोक कहावतें, कथाएँ चलती हैं हमारे यहाँ, लेकिन हम उनको बता नहीं सकते कि वो शुरुआत कहाँ से हुई, पहला कौन सा व्यक्ति था जिसने उनको बनाया या बोला, या सबसे पहले वो कहाँ से शुरुआत हुई, राइट। तो वैसे ही ये भी जो लेजेंड है इसको हम बता नहीं सकते that who was the prime composer of this particular legend, ठीक है। कंपाइलेशन का काम या इसको एक पोएटिक वे में प्रेजेंट करने का काम जो है वो फीबी कैरी ने किया, बट ये जो स्टोरी है ये फीबी कैरी की ओरिजिनल स्टोरी नहीं है, ठीक है। ऑफकोर्स क्या अब अब कई लोग पूछेंगे क्या ये ट्रू स्टोरी है? नहीं, बिल्कुल ट्रू स्टोरी नहीं है। लेजेंड का मतलब ही यही है कि वो बेसिकली एक लेजेंडरी कहानी है, but that is not true story. Obviously ये थोड़ा सा स्केप्टिकल है कि सेंट पीटर्स ने श्राप दिया और एक लेडी जो है वो वुडपेकर में बन गई, बदल गई, ठीक है। मतलब पहले की कहानियों में, माइथोलॉजी में हमने ये सब कुछ देखा है, हमने इंडियन मिथ में भी देखा है, ग्रीक माइथोलॉजी में भी देखा है, बट थोड़ा सा हार्ड टू बिलीव है ये, तो इसको हम ट्रू स्टोरी कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। ओल्ड वुमेन के बारे में है, who was cursed for her greed and her indifference to charity and generosity. Main idea क्या है, अगर हम कहते हैं कि इस कहानी से हमने क्या सीखा, तो इस कहानी से हमने ये सीखा that you should be generous, right. आपको आपके पास अगर कोई चीज़ है, you should be ready to share that with others. आप में सेंस ऑफ ग्रीड नहीं होना चाहिए। Charity and generosity are the key to life. ये अगर हम इसकी theme की बात करते हैं तो ये हमें theme समझ में आती है। The main idea of writing The Legend of the Northland is to instill in the mind of the children the value of kindness, generosity and charity, irrespective of who the person is. Otherwise, one would have to face the consequences. और इसका मतलब यह है कि भाई इससे बच्चों को हम ये पढ़ा रहे हैं बिकॉज हमारे दिमाग में है कि सेंस ऑफ ग्रीडीनेस जो है वो हमें कितना नुकसान लॉन्ग टर्म में लाइफ में कॉन्सिक्वेंसेस के तौर पे हमें पहुंचा सकती है, हमें ये चीज़ यहाँ पे समझ में आती है। We also get the understanding that you should be always be ready to share. जैसे हमें मम्मी पापा आप लोगों के बचपन में आपको सिखाते होंगे ना, sharing is caring, that is why, right, कि आपको अपनी चीज़ें जो है वो ओपन हार्ट के साथ, and you should be very open in your countenance and you should be very very open hearted and generous as a person. आपको अपनी चीज़ें बांटना या शेयर करना आना चाहिए, अदरवाइज ग्रीडीनेस एंड सेल्फिशनेस जो है वो हर तरह से बुरी होती है और उसके कॉन्सिक्वेंसेस कभी भी अच्छे नहीं होते। This is a learning that comes with the poem. Alright, now Explanation of the poem already हम ये पढ़ चुके हैं, मैं आपको समझा चुकी हूँ, बट ये एक्सप्लेनेशन हम पढ़ लेते हैं। आप, अ, जिस तरह से मैंने लिखा है, अगर ये रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट में या किसी तरह से आपसे इस तरह से पूछा जाता है तो आपको इसको एक्सप्लेन करना आना चाहिए। इस सेंस में हम इसको पढ़ रहे हैं। Of course we have understood the poem, हमने पूरा उसका नैरेटिव समझ लिया है, हमने हर चीज़ उसके बारे में समझ लिया है। It is just about understanding how that can be set and how that can be written, right. तो अगर आप चाहें तो आप इसका स्क्रीनशॉट जो है वो ले सकते हैं, या फिर अगर आप वैसे भी समझ रहे हैं तो that is a good enough thing. Now, away, away in the Northland, where the hours of the day are few and the nights are so long in winter that they cannot sleep them through. अब explanation क्या है इसका? Explanation ये है कि poet introduces a place from where the story is derived, Northland. ठीक है, the poet says that the days are short and the nights are long in the winters and it's difficult to sleep for many hours in the day throughout the night. It's <clears throat> ठीक है, It is difficult to sleep for many hours in the dark throughout the night. मतलब रात रातें इतनी लंबी होती हैं कि वहाँ पे आप पूरी रात अंधेरे में जो आप बात कर रहे हैं, तो it is very difficult to sleep through the entire night और through the entire stretch of night. That is the focus of the line. ठीक है, बहुत सिंपल है, so I don't really think that you will have any kind of difficulty. मतलब कोई भी बहुत ज़्यादा, अ, जिसको हम कहते हैं कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं किया गया, बड़ी सीधे सीधे शब्दों में बातें कही गई हैं। ठीक है, जैसे हम हिंदी में कहते हैं ना चौपाई, राइट, बिल्कुल आप उसी की तरह आप इसको समझ सकते हैं कि स्टैंजा में चार चार लाइन है बिल्कुल, और बिल्कुल जो सेकंड और फोर्थ लाइन, लाइन है वो एक दूसरे से क्या करती हैं, वो बेसिकली अगर आप बात करते हैं फ्यू थ्रू, तो वो एक दूसरे से राइम कर रही हैं, राइट। तो एक पोएटिक जो फ्लो है वो आपको महसूस हो रहा है, लेकिन कहानी जो है वो बहुत ईजिली फ्लो हो रही है थ्रू दी पोएम, राइट। तो आपको पहली जो है वो एक्सप्लेनेशन जो है वो क्लियर हो गया है। Now let's come to the second part. Where they harness the swift reindeer to the sledges when it snow, and the children look like bear cub, bear's cub in their funny furry clothes. The poet continues to give an, uh, to give a description, continues to give, uh, the description of the people of the Northland कि वहाँ के लोग जो हैं वो किस तरह रहते हैं। जैसे मैंने कहा कि शुरू के जो तीन स्टैंजाज हैं वो आपको एक बैकग्राउंड चेक दे रहे हैं या बैकग्राउंड स्टडी दे रहे हैं, आपको एक भूमिका बांध रहे हैं कि वहाँ के लोग किस तरह रहते हैं। She says that when the snow falls, the people like sledging, so they rein the reindeer to the sledges. ठीक है, वो स्लेजिंग करते हैं तो वो स्लेजेस में क्या करते हैं, रेनडियर को हार्नेस करते हैं। This is a very primitive, uh, kind of way of life in Northland और people who reside in the areas like North Pole, right? So this is very very obvious. And the little children wear heavy woolen clothes that make them look like little bear cubs. जैसे हमने वो क्यूट सा प्यारा सा गोलू मोलू देखा था, right? So people, the children especially, needs to be protected from the winters, from the harsh winters of the Northland. So उसको क्या किया जाता है, they are made to wear the heavy woolen clothes that make them appear like the furry bears या bear cubs, है ना, bear तो बड़े हो जाते हैं, bear cubs, छोटू छोटू babies bear के। Now, They tell them a curious story, I don't believe 'tis true, and yet you may learn a lesson if I tell the tale to you. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अब जब पोएट जो है वो इन्फॉर्म कर रहे हैं एल्डर्स को कि children strange and curious stories, although the poet doesn't believe that the story that she heard as a child, ये बातें उन्होंने एज अ अपने बचपन में उन्होंने ये स्टोरी सुनी थी and she kind of says that she knows that this is not true, लेकिन फिर भी आप इससे कोई लेसन लर्न कर सकते हैं and that is why she is telling this tale to you. This is what is being written. She feel that she should narrate the story nonetheless as it had a good message for us. Nonetheless मतलब कि, अ, बावजूद इसके that she believes that is not true, then also she shares the story because वो कहीं ना कहीं उनको लगता है कि वो आपको एक अच्छी स्टोरी या आप कह सकते हैं एक अच्छा आपको एक लेसन या आपको एक अच्छा ज्ञान जो है आपको यहाँ से मिल सकता है and that is why she is really really up to telling the story. ठीक है, now Once when the good Saint Peter lived in the world below and walked about it preaching just as he did, you know. The poet that begins to tell the story, अब आप fourth stanza से आप कह सकते हैं the story flow starts, right? Now, uh, if, if somebody asks you or you have to write it down, you can say that the real story begins from the fourth stanza onward and the introduction to Saint Peter's, right? Introduction में क्या बोला गया है? Saint Peter's के बारे में बताया गया है. Saint Peter's lived on the earth, he traveled around the world preaching the words of God. अब preaching क्या होता है? जैसे मैंने कहा प्रवचन, words of God, because obviously when I, when I'm talking about saint and Saint Peter's, वो religious head consider किए जाते हैं। तो किसके बारे में प्रवचन देते हैं या किसके बारे में बताते हैं? जब हम talk, when we talk about religious gurus और when we talk about saints, we automatically understand कि वो religious preachings है। Religious preachings, of course the preaching of God is being taken to the world through the mouth of the preacher और the saints, और वो पूरी दुनिया में घूम घूम के जो भगवान के जो शब्द हैं, जो उनकी वाणी है, उनको घर घर तक पहुंचा रहे हैं। This is what we basically understand by this, right? Preaching by the word of God. ये हमें क्लियर है। Now let's come to another one. He came to the door of the cottage and traveling around the earth where the little woman was making cakes and baking them on the hearth. अब वो बोलते हैं कि जब वो घूम रहे हैं, while, while, while he is traveling around the world preaching and, and you know spreading the word of God, तो उस टाइम पे he stumbles upon a cottage, वो एक कॉटेज में पहुंचते हैं। He further says that while preaching the word of God around the world, the saint reached the door of the little woman who was baking cakes on her hearth. तो ऐसे में करते करते he reaches a cottage where a little woman lives. अब मैं इसको अलग explanation आपको इसलिए दे रही हूँ जो कि लिखा गया है उसके अलावा, because आपको ये पता चल जाए कि इसको ऐसे भी alternatively कहा जा सकता है, right? कि वो he reaches the cottage of a little woman who is baking cakes on a hearth, and that is what he stumbles on. Clear? Now, And being faint with fasting, for the days was almost done, he asked her from her store of cakes to give him a single one. अब poet यहाँ पे बोल रही हैं, the poet says that the condition of Saint Peter when he came to the little woman's cottage was very bad, right? उनको भूख बहुत ज़्यादा लगी थी, he was almost fainting from fasting. Fainting, fasting, अब यहाँ पे आपको alliteration नज़र आ रहा है, ठीक है, आपको यहाँ पे कंसोनेंट साउंड्स जो हैं वो रिपीट होते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। अब he was too hungry, his body was pale and tired and he was hungry too after a long day. Long day मतलब बहुत लंबा दिन रहा है एंड दिन जो है वो ख़त्म हो गया है by the time he reaches the cottage. Now he stopped to ask with a piece of cake from the one she had already baked and displayed on the shelf. तो वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे वो देखते हैं कि उनके जो स्टोर ऑफ केक्स हैं, स्टोर ऑफ केक्स हमें समझ में आ रहा है कि ऑलरेडी केक्स वहाँ पे बने हुए रखे हुए हैं शेल्फ पे, राइट। शेल्फ हमें कहाँ समझ में आता है, आगे की लाइंस में आता है, बट यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है store of cakes means the cakes are already, already there are, uh, the store couple of cakes which are already baked, तो वो रखे हुए हैं और उनसे वो बोलते हैं कि मुझे सिर्फ सिंगल उनमें से एक मुझे जो है सिंगल जो है उनमें से दे दो, ठीक है, मतलब कोई बहुत ज़्यादा नहीं मांगते, वो कहते हैं मुझे एक जो है इसमें से दे दो, ठीक है। Now <clears throat> So she made a very little cake, but as it baking lay, she looked at it and thought it seemed too large to give away. अब उसने क्या किया, वो लेडी जो है उसने छोटा सा केक बेक किया था, वो हम स्टोरी समझ चुके हैं। She baked a very small cake, but before giving it away, she stopped to think whether it was too big to give the way to someone else for. Okay. Now, eighth stanza पे आ जाते हैं. Therefore, she needed another and still a smaller one, but it looked like when she turned it over as large as the first had done. अब वो क्या करती है भाई, अब वो उसको लगता है, and we, we have read this, कि वो दूसरा फिर से नीड करती है और दूसरा बनाती है, बट देते वक्त उसको फिर लगता है कि यार ये तो उतना ही बड़ा बन गया जितना पहले वाला था, ठीक है। So she started to make smaller and smaller cakes, but each time she felt it was as big as the earlier one, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या बोला कि भाई वो, अ, दोबारा बनाती है, she starts to bake a smaller smaller one, and but every time she does that, she feels that it is as big as the first one, and so she feels that she should not give it away. She wants to keep it all to herself, and she really wants to, uh, to be, you know, she, she was very greedy. So that is the bottom line, that she was so greedy that कि वो उसको उसका दिल ही नहीं मानता, उसका दिल ही नहीं हो पाता इतना कि वो अपनी चीज़ किसी से शेयर करे या खाना जो है वो दे दे, right? So this is the bottom line, that her greediness always keeps her Uh, like her greediness always, uh, always stops her from giving her cakes away, right? ये एक bottom line है उसकी. Now Then she took the tiny scrap of dough and rolled and rolled it flat and baked it thin as a wafer, but she couldn't part with that. अब वो क्या करती है, finally she made a wafer thin cake. Wafer thin cake means बहुत पतला केक, राइट? जैसे वेफर होता है ना, चिप्स जो हम खाते हैं, इतना पतला वो केक बनाती है from an extremely small lump of dough, right? However, even this she could not bear to just give away for free. तो यहाँ पे लाइन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, डिस्कशन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। This is how you can formulate that if it comes in the reference, right? कि finally she made a wafer thin cake from the extremely small lump of dough. However, even this she could not bear to just give away for free. मतलब उसको ये नहीं लग रहा था कि मैं ऐसे फ्री में मुफ्त में कैसे दे दूं मेरा इतनी मेहनत से बने हुए केक, राइट? तो ये चीज़ आपको यहाँ पे समझ में आती है। Now, for she said, my cakes that seems too small when I eat of them myself, and yet too large to give away, so she put them on the shelf. अब वो कहती है, she, she reasons that the cake seemed small when she made it for her own consumption, but seemed too big to give away for the charity. ठीक है, मतलब जब वो अपने कंजम्पशन के लिए बनाती है तब उसको लगता है कि इतने छोटू छोटू से केक बनाए, but when she wants to give away to the sense for, for the, for the purpose of charity, वो बहुत बड़े नजर आते हैं, right? As a result, she ended up keeping all the baked cakes on the shelf and leaving Saint Peter hungry and faint. तो फिर वो फाइनली ये डिसाइड करते हैं कि भाई मैं इतने बड़े बड़े केक जो उसको लग रहा है उसकी नज़र में इतने बड़े बड़े केक वो तो मैं नहीं दे सकती, और फाइनली वो अपने केक को क्या करती है, शेल्फ पे रख देती है और सेंट पीटर्स को साफ साफ क्या करती है, डिनाई कर देती है केक देना। And of course that man Saint Peter was left hungry and furious, और उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस बात से कि वो आदमी जो है उसकी तबीयत ख़राब हो रही है, ही is turning पेल और ही is hungry और nothing matters to her, she just keeps her cake safe on the shelf, right? So यहाँ पे हमें समझ में आता है। Then good Saint Peter grew angry, for he was hungry and faint, and surely such a woman was enough to provoke a saint. और अब गुड सेंट पीटर का मतलब क्या है कि मतलब वो एक बहुत अच्छे नेक दिल आदमी है, बहुत नेक दिल व्यक्ति हैं, लेकिन मैसेंजर हैं ऑब्वियसली गॉड के, पर अब वो गुस्से में तिलमिला जाते हैं and for all the right reasons, because इस तरह की जो वुमेन है जिसके जो उसकी ग्रीडनेस है वो किसी को भी प्रोवोक कर सकती है। So this is what is being written. In the above line the poet describes Saint Peter's reaction to the women. He gets angry as he was hungry and weak. Obviously जब आप गुस्से में होते हैं, जब आपको भूख लगी होती है, आप वैसे ही चिड़चिड़ाए हुए होते हैं, राइट? और he was so hungry and faint and still that woman was completely unperturbed by the fact, and this actually made him a little more furious, right? It is difficult to anger a saint, but she succeeded in doing so by her inhuman behavior. मतलब आप कह रहे हैं कि भाई वो संत महात्मा आदमी है, जैसे हम कहते हैं ना लिटरली कोई संत महात्मा है, मतलब उसको तो गुस्सा दिलाना वैसे ही मुश्किल काम है, बट इस तरह का जो वुमेन का बिहेवियर था वो उसने लिटरली एक सेंट को भी अराउज कर दिया या एक सेंट को भी इन्फ्यूरिएट कर दिया। This is what is now.
And he said, You're far too selfish to dwell in the human form, to have both food and shelter and fire to keep you warm. अब क्या हुआ कि वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थे और उन्होंने क्या किया कि वो गुस्से में वो श्राप दिया उन्होंने, उन्होंने कहा कि तुम इतनी सेल्फिश हो that you do not deserve to live in a human form, right? You do not deserve the comfort of human life, you do not deserve the fire to keep you warm और the shelter over your head, और you do not even you know deserve to have water and food to eat. तो वो क्या कहते हैं, Saint Peter's called her a selfish woman who was not therefore deserving of the comfortable lifestyle such as a house for shelter, water, food to eat and fire to keep them warm that had been granted to human beings. ये बात वो कहते हैं। Now, Now you shall build as a bird do, and shall get your scanty food by boring and boring and boring all day in the hard, dry wood. Now, Saint Peter ने क्या किया? कर्स किया। श्राप को हम क्या कहते हैं? कर्स, ठीक है। Curse the little woman and derived and deprived. Deprive मतलब किसी से कोई चीज़ छीन लेना, ठीक है, किसी को किसी चीज़ के लिए तरसता हुआ छोड़ देना, उसको हम कहते हैं डिप्रिवेशन, ठीक है। तो deprived her of all the comfort, he said that she would have to build her own nest like birds do. उसको अपना घर बनाना होगा, एक खाना बदोश लाइफ, जैसे वेगाबॉन्ड की लाइफ होती है, like birds do not really have houses and shelters, तो वैसे ही उसको अपनी लाइफ जीनी होगी और उसको डिग करने होंगे होल्स। जैसे मैंने कहा था बोरिंग एंड बोरिंग का मतलब है you have to dig, you have to keep digging holes in the dry wood like woodpeckers do. So यहाँ पे इस बात से हमें समझ में आ रहा है, ये जो लास्ट लाइन है इससे हमें समझ में आ रहा है that he is referring to a special bird that is woodpecker, and the woman has been made, has been transformed into a woodpecker, hard woman to get worms and insects to feed herself. और वो डिग क्यों करती है वुडपेकर? जब वो डिग करती है, अ, वुड को, ड्राई वुड को डिग करती है अपनी चोच से, so she is in search of food basically, right? She is searching for a, for, for a food, और उसके लिए वो क्या करती है, she is digging the holes to get some feed और insect so that she can feed herself. तो वही तुम्हें भी अब करना होगा, you will not get your food so easily जैसे तुम्हें अभी मिल रहा है, right? You really have to go out, search for your food and that would be scanty. ये समझ में आ गया है, ठीक है। Then Then up she went through the chimney, never speaking a word, and out of the top flew a woodpecker, for she was changed to a bird. अब क्या हुआ? Soon after the woman was seen going up the chimney of a house, speechless, and woodpecker could be seen flying out of that chimney as the woman. यहाँ पे हम एक और चीज़ लिख सकते हैं, as the woman has been transformed into a woodpecker. ठीक है? Now, 15th, she had the scarlet cap on her head and that was left the same, but all the rest of her clothes was burned black as a coal in the flame. अब यहाँ से हमें समझ में आता है इन लाइन से अगर हम पढ़ते हैं कि scarlet cap on her head मतलब वो स्कारलेट कैप जो पहनी हुई थी लेडी वो बस रहती है, क्योंकि अगर आप वुडपेकर को देखेंगे तो उसके ऊपर भी सर पे जो है वो कलगी जो होती है उसकी वो रेड कलर की होती है, ठीक है। The last two stanza describe how the woodpecker gets its red cap, ठीक है। The scarlet cap on the women's head was left untouched means that was already, that was the only thing that was left. बाकी उसके जो कपड़े हैं that was burnt to ashes and bird's head was still the same shade of red, and that is why the bird turns into black. <clears throat> Now in the last line, in the last stanza I mean, and every country schoolboy has seen her in the wood, where she lives in the trees till this very day, boring and boring for food. और आज भी in the above line the poet concludes by saying that every countryside boy, जो भी countryside boy है, सब generation to generation people have seen woodpeckers in the wood pecking into the barks of the trees, is still searching for the food to eat till this very day. ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई है, हमने पूरी पोएम एक्सप्लेनेटरी, अ, के साथ पढ़ ली है। ग्लॉसरी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, फिर भी मैंने लिख दिया है ताकि हम पूरा One Shot कर रहे हैं तो आपको कहीं पे भी कोई चीज़ कम नहीं होनी चाहिए। लेजेंड क्या होता है? Old traditional story, away away very far away, hours of the day, daylight hours, harness, tie, reindeer, deers found in the cold region to draw the sledgery furry made of fur. अब ये वर्ड्स बताए हैं मैंने, ठीक है आपको, मतलब ये वर्ड्स कहाँ पर हैं, स्टैंजा वाइज डिवाइड हैं। लेजेंड क्या है? ओल्ड, uh, ट्रेडिशनल स्टोरी है, अवे अवे मतलब बहुत far away, hours of the days मतलब डे लाइट आवर्स, हार्नेस मतलब बांधना, रेनडियर्स ऑफ कोर्स डियर जो आपको मालूम है कोल्ड रीजन में फाउंड आउट होते हैं उनको हम कह रहे हैं। ड्रॉ अ स्लज मतलब खींचना, मतलब स्लेज को ड्रॉ करने के लिए रेनडियर्स को हार्नेस किया जाता है। Furry of course made of fur, ठीक है। क्यूरियस, स्ट्रेंज, टिस शॉर्ट फॉर्म हमने कहा है इट इज का, पुराने टाइम पे यूज किया जाता था आर्केइक इंग्लिश में, ठीक है। Tale, story, tale, uh, tale, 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 ये वाली टेल, ठीक है, दोनों टेल में कंफ्यूजन नहीं होना है, टी ए एल ई वाली होती है। Saint Peter, apostle of Christ, ठीक है। World below earth, preaching, giving sermons, ठीक है, सर्मन्स मतलब religious preachings. Now cottage, small house made of wood, baking, cook by the dry heat without direct exposure to flame. Bake करते हैं ना हम केक्स आज भी अवन में, उसकी बात हो रही है, ओवन, अवन की बात हो रही है। हर्थ जो होता है वो उसको फायर प्लेस कहते हैं, ठीक है। फायर प्लेस में being faint, feeling tired and dizzy, light headed, store, stock को बोलते हैं।
अब poetic devices कौन कौन सी यूज़ हुई हैं हम इसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले स्ट्राइकिंग एलिमेंट जो है पोएम में वो ये है कि फर्स्ट वो स्टैंजास कॉल्ड क्वार्टेन्स। आपको मालूम है कि फर्स्ट टू और फोर लाइंस के जो स्टैंजाज होते हैं उनको हम क्वार्टेन्स कहते हैं और इसमें कोई भी पंक्चुएशंस नहीं है, ठीक है। स्ट्राइकिंग एलिमेंट जो है is the first two four line stanzas called quatrains और इसमें कोई पंक्चुएशन नहीं है, ये मार्क करेंगे आप। पोएट ने इंजैम्बमेंट की यूज़ किया है। इंजैम्बमेंट हम किसको कहते हैं? कंटिन्यूएशन होता है सेंटेंस का विदाउट पंक्चुएशन या विदाउट अ पॉज जो कि एंड ऑफ लाइन तक आता है, ठीक है। Sentence without a pause beyond the end of line जिसको हम कपलेट कहते हैं या फिर स्टैंजास में, ठीक है। असोनेंस क्या होता है? वॉवल साउंड्स अवे अवे, ठीक है, यहाँ पे समझ में आ रहा है। कंसोनेंस जो होता है वो कंसोनेंट साउंड्स हो गया, जैसे स्विफ्ट, स्लेज, स्नो। अब एलिट्रेशन कहाँ पर है वो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, ठीक है। एलिट्रेशन आपको मैंने मार्क किया था तो आपको मालूम होगा। एल्यूजन क्या हो रहा है? आप रेफर कर रहे हो हिस्टोरिकल या लिटरेरी पर्सन या इवेंट को, यहाँ पे आपने किसको रेफर किया है? सेंट पीटर्स को, ठीक है, ये चीज़ क्लियर है। सिमिली की जब हमने बात की तो हमने क्या किया, जैसे हम लाइक या एस की बात करते हैं, like bear cub, black as coal, ठीक है, तो हमें ये सिमिली समझ में आ रही है यहाँ पे। Children who look like bear cub या फिर हमने ब्लैक एस कोल। रिपीटेशन क्या है? Boring boring and boring, boring boring and boring, ये क्यों बोला गया है? ताकि इसमें एक एम्फेसिस या एक जो आप कह सकते हैं कि एक एम्फेसिस देने के लिए या उसको इफेक्टिव बनाने के लिए यूज़ किया गया है, ठीक है, कि तुम cut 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 करती रहोगी, ठीक है, तो यहाँ पे इफेक्ट डालने के लिए बोला गया है। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? Human characteristic to unanimated things. Listen to pity's call. To pity's call मतलब पर्सोनिफिकेशन, जब कोई अनएनिमेटेड या इनह्यूमन जो कि ह्यूमन नहीं है उसको आप ह्यूमन इमोशंस आप उसको देते हैं या उसके ह्यूमन इमोशंस के रेफरेंस में बात करते हैं, उसको हम पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। ऑलराइट, नाउ अब इनमें मतलब क्या है ये देखो। बेकिंग ले का मतलब क्या होता है? बीइंग बेक्ड। गिव अवे का मतलब होता है डोनेट फॉर फ्री, ठीक है। गिव अवे का मतलब होता है जब आप चैरिटी में कोई चीज़ दे रहे हैं। नीडिंग का मतलब होता है moulding the dough. Turn it over का मतलब होता है took it out after baking. Tiny scraps क्या होते हैं? छोटे छोटे स्क्रेप्स, छोटे छोटे टुकड़ों में, ठीक है, small piece. Dough cake mixture होता है इस कंटेक्स्ट में, अदरवाइज जो आटा हम गूंदते हैं ना उसको भी डो कहते हैं, ठीक है। वेफर ऑफ कोर्स मैं आपको समझा चुकी हूँ, thin slice. Part away again देना। शेल्फ करना मतलब कोई प्लेस है स्टोरेज करने की, you shelf it off, shelf it off means कि आपने उसको स्टोर करके रख लिया है, ठीक है। प्रोवोक करना, इरिटेशन या एंगर कॉज करना। ट्रिगर करना, किसी चीज़ को बढ़ावा देना, एकदम से ट्रिगर एंगर करना मतलब किसी चीज़ को एकदम से आपने आ, हवा दे दी, ठीक है। सेल्फिश, ग्रीडी या शोइंग नो कंसिडरेशन, ड्वेल जिसको हम कहते हैं लिविंग।
बोरिंग का मतलब क्या होता है? Boring holes. Chimney of course आपको मालूम है कि फायर प्लेस के लिए जो शाफ्ट बनता है उसको हम चिमनी कहते हैं। वुडपेकर आप जानते हैं कि strong bill and stiff tail, woodpecker एक चिड़िया होती है जो कि वुड को, ड्राई वुड को पेक करती है अपनी चोच से और डेड वुड में अपनी टेरिटरी बनाती है। और ट्री जो बार्क्स होती हैं उनमें इंसेक्ट वगैरह ढूंढती है अपने खाने के लिए, ठीक है। स्कारलेट, ब्राइट रेड कलर जो होता है उसको हम स्कारलेट बोलते हैं। Black is a coal, jet black. Flame of course हम जानते हैं fire, wood, forest, boring for food, making holes in the tree trunks with its beak for the finding food. ये सारी चीज़ें अब हमने poetic devices और दो पार्ट में हमने पूरी ग्लोसरी कवर कर ली है, ठीक है। शुरू में जो हमने किया था वो क्या किया था, इनिशियल स्टैंजास की ग्लोसरी की थी, अभी हमने लास्ट की कर ली है। तो हमारी पूरी ग्लोसरी टर्म्स और poetic devices सब कुछ क्लियर हो गया है, ठीक है। नाउ अब हम आ जाते हैं सीधे सीधे question-answers पे। अब हम समझते हैं भाई लेजेंड क्या है, why the poem is called a legend, क्यों लेजेंड कहला रही है, क्योंकि लेजेंड ये जो मैंने लिखा हुआ है ना, समझ हम चुके हैं, इसको इसी तरह से समझ लेना। लेजेंड जो होता है वो ओल्ड ट्रेडिशनल स्टोरी होती है जो कि मॉरल टीचिंग होती है, जिसमें मॉरल टीचिंग होती है, सॉरी, मतलब कोई आपको एथिकल टीचिंग दी जाती है, उसको हम लेजेंड कहते हैं। और story is a narration for children. The post is on a very onset says that she doesn't believe the poet in the very onset, the post in the very onset, the post by the poet, ठीक है। Very on the very onset says that she doesn't believe in the tale to be true. This poem is called a legend because it teaches the purpose and value of the generosity and charity to the follow to the fellow beings, and also because it has been, been transferred from one generation to the others, to the other. ठीक है, transferred या traveled from one generation to the other. Now, write a story of the legend of the Northland in about 10 sentences. आपको अगर इनको लिखना है तो आप इसको कैसे लिखोगे मैंने वो बताया है, आपको सिर्फ स्क्रीनशॉट लेना है और कुछ नहीं करना। इसको अगर आप अपने तरह से लिखना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। मतलब इसको बेसिकली आप इलिस्ट्रेट करने की बात हो रही है या फिर आप इसको क्या बात करने कर, की बात हो रही है, ब्रीफ में आप इसको कैसे प्रेजेंट करेंगे, ठीक है। Once Saint Peter stopped by the little woman's cottage as he was very tired and hungry after a long day of preaching to humanity. The woman was baking cakes and placing them in the shelf. He requested the lady to give him a single piece of cake. She was not ready to part with any from her stock as they seemed too big to give in charity. She therefore started to prepare cakes, but each time she was to give it to him, she thought it was too big. ठीक है, इसके बाद so every time she took a smaller ball of dough to bake the cake. Finally when she prepared a wafer thin cake she could not bear to part with that too.
As it also seemed too big to just give away. ठीक है, गिव अवे मतलब फ्री में देना, ठीक है। This act of women angered the saint and in turn he cursed her. She was punished to be a woodpecker who would have to struggle to secure food and build her own home to survive. ये आपने इसको क्या बोला, आपने छोटे से उसमें संक्षिप्त में ब्रीफ में आपने पूरी की पूरी आपको क्या पता चल गई, आपको एक पूरी, अ, स्टोरी की जो जिस्ट है वो आपको छोटे-छोटे लाइंस में या छोटी सी ब्रीफ में आपको पता चल गई है। Alright, so you are done with that. Now Why does the poet want to tell its reader the story where she says, I don't believe this is true? Because she doesn't want her readers to believe कि वो इस बात को propagate कर रही है या वो इस चीज़ का समर्थन करती है that a woman has been transferred into a woodpecker. Right? The poet acknowledges the story may not be true but chooses to narrate the story. Acknowledge करना मतलब वो मान रही है, confess कर रही है कि वो सही नहीं है, पर फिर भी वो choose करती है narrate करना story को because she felt कि important message जो है उसमें दिया गया है, particularly for the young children. The message the legend imparts is that we should not be selfish or greedy, but, but he helpful and, but be, but be helpful and empathetic with the person who comes to our doorstep requesting for food or aid. लेकिन हमें लोगों के लिए मदद करनी चाहिए, हमें सेल्फिश नहीं होना चाहिए, ग्रीडी नहीं होना चाहिए, हमें लोगों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार होना चाहिए and we should always be ready to feed people and be generous and give away to charity, right? Now, greed is, greed is the quality which God does not like. Discuss it in the context of the poem. अब यहाँ पे ये समझो कि क्वालिटी यहाँ पे लिखा ज़रूर है, लेकिन ये क्वालिटी अगर क्वेश्चन में आती है, ठीक है, जनरली यही बोला जाता है ना कि, कि, अ, पॉजिटिव क्वालिटी, नेगेटिव क्वालिटी, लेकिन इसको हम मोटे तौर पे अगर हम आंसर देंगे तो हम क्या बोलेंगे, इसको हम वाइस लिखेंगे, ठीक है, मतलब जो ख़राब क्वालिटी है या ख़राब आदत होती है उसको हम वाइसेस बोलते हैं, ठीक है। तो मैंने आंसर में भी वैसे ही लिखा है। अब क्या बोलेंगे हम, man is one creation of God who never reaches a state of contentment. मतलब हमें कभी भी हम, अ, हमें कंटेनमेंट या हम कह सकते हैं हम कंटेंट नहीं होते, हमें किसी भी चीज़ से आप कह सकते हैं कि पूर्ति नहीं होती हमारी किसी भी चीज़ की, ठीक है। He keeps wanting more and more, his limit for satiation is immeasurable. मतलब उसको बेसिकली अगर हम कहते हैं कि इमेजरेबल या अनमेजरेबल, दोनों चीज़ें इमेजरेबल लिख देते हैं, वो ज़्यादा बेटर हो जाएगा, ठीक है। Our hands are always with the palm facing upwards, मतलब हम हमेशा भगवान से मांगते रहते हैं, देने के लिए हमारे हाथ कभी नहीं झुकते, ठीक है। Never downwards to give more. Upward का मतलब क्या होता है, मांगने के लिए, डाउनवर्ड होता है देने के लिए, लेकिन हम हमेशा हमारे हाथ जो है फैला के रखते हैं, कभी देने के लिए नहीं करते, हमेशा लेने के लिए करते हैं, ठीक है। This is a vice, not the quality of a man that has been described in the legend of the Northland. तो यहाँ पे मैंने इसलिए इसको डिस्क्राइब किया है कि भाई ये वाइस है, बुराई है, अच्छाई नहीं है, कोई क्वालिटी नहीं है, और यही यहाँ पे डिस्क्राइब की गई है कि हमारे एंड या हमारी ग्रीड के लिए कोई एंड नहीं होता या हमारी सेल्फिशनेस का कोई एंड नहीं होता। Alright, now briefly narrate the legend of the old woman and Saint Peter's. Briefly आपको क्या नरेट करना है, आपको करना है legend of the old woman and Saint Peter's, आपको यहाँ पे नरेट करना है। तो उसमें आप क्या करेंगे, Once Saint Peter stopped by an old lady's cottage because he was feeling hungry and weak. After the day's fasting, the lady was, was baking cake on the hearth. When Saint Peter asked her for one of the cakes, she tried to make tiny cake for him, but as it was baking, she found it too large to be given away. Right? She tried baking two more times, but even the smallest of the cake seemed too large. ये सिर्फ ऐसे कैसे इसको कॉपी कर लो, बाकी अपन डिस्कस पूरा कर चुके हैं, ठीक है। Large to her. Such greedy behavior of the lady annoyed the hungry saint. He cursed her, saying that she was far too selfish to be human, to have food, shelter and fire to keep her warm. Thus, she was transformed into a woodpecker. All her clothes except her scarlet cap were gone as she went up to the chimney and flew out of the top. Every country schoolboy is said to have seen her in the forest, boring into the wood for the food till date. ठीक है, एज इट इज इसको समझ लो, जितना हमने लिखा है इसको लिखने का तरीका यही है। स्टोरी अपन दस बार अपन डिस्कस कर चुके हैं, तो उसमें और कोई नई चीज़ नहीं है, ठीक है। सिर्फ आंसर कैसे फॉर्मुलेट होगा उसके हिसाब से यहाँ पे लिखा है, तो उसका क्या कर सकते हो, इसका चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, चाहे तो एक बार समझ सकते हो कि कैसे लिखना है, तो फिर अपने वर्ड्स में उसको लिख सकते हो। Alright, with this we have come to an end of a chapter, जो कि बहुत चैप्टर नहीं है, पोएम है ऑफकोर्स, लेकिन हाँ चैप्टर भी कह सकते हैं क्योंकि हमारे उसमें तो चैप्टर में ही कवर किया जा रहा है। लेकिन हमें पूरी पोएम समझ में आ गई है, उसकी जो प्रीचिंग थी हमें वो भी समझ में आ गई है, जो हमने उससे सीखा हमें वो भी समझ में आया गया है, मॉरल एस्पेक्ट भी आ गया है, और पूरा लेजेंड उसको क्यों कहते हैं और बैकग्राउंड जो है हमने वो भी कर लिया है, ठीक है। सो हमने ए टू जेड कवर कर लिया है। इन केस इन केस कोई चीज़ है जो नहीं समझ में आ रही है तो please write it down, I will get back to you. आपको क्या करना है, अभी तक तो वैसे कर चुके होगे, सब्सक्राइब कर लो हमारी एकेडमी को, Step Up Academy को, सो that आपको हमारे जितने भी नए वीडियोस हैं वो सब कुछ टाइमली और सही सही मिल जाए, ठीक है। On this note I am signing off, and मेरे साथ साथ आपको टाटा बाय बाय करने कौन आता है, हमारा क्यूट सा प्यारा सा गोलू मोलू सा पैंडा, तो वो भी आ गया है। So be safe, stay tuned, stay healthy and work very hard, study very hard, and I will see you in the next video. Thank you so much.